जय माता दी मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल Astroguru Jii में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम सुनाने जा रहे हैं अति पुण्यदायिनी माता कालरात्रि की कथा। तो श्रद्धापूर्वक कालरात्रि की कथा श्रवण करने से कार्य क्षेत्र में सिद्धि मिलती है, सफलता मिलती है। तो नवरात्रि के सातवें दिन यानी महासप्तमी को माता कालरात्रि की पूजा की जाती है। दिनांक 23 अक्टूबर 2020 को है, सप्तमी तिथि है। इस दिन कालरात्रि की पूजा आराधना करने से कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता मिलती है। तो जैसा कि कालरात्रि जी का नाम है वैसा ही उनका स्वरूप है। खुले बालों में अमावस की रात से भी काली माँ कालरात्रि की छवि को देखकर भूत प्रेत गण जो है भाग जाते हैं। माँ का वर्ण काला होता है। खुले बालों वाली यह माता गर्दभ पर बैठी हुई होती है। इनकी श्वास से भयंकर अग्नि की ज्वालाएं निकलती है। तो इतना भयंकर रूप होने के बाद भी एक हाथ से भक्तों को अभय वरदान देती है। मधु कैटभ को मारने में माँ का ही योगदान था। माँ का भय उत्पन्न करने वाला रूप केवल दुष्टों के लिए होता है। अपने भक्तों के लिए माँ अत्यंत ही शुभ फलदायी होती है। कई जगह इन्हें शुभंकरी नाम से जाना जाता है। तो जब माता कालरात्रि अपनी नाक से श्वास लेती है या छोड़ती है तो आग की भयंकर लपटें नि-, निकलती दिखाई देती है। माँ कालरात्रि का वाहन गधा होता है। इस देवी के दाएं हाथ में हमेशा ऊपर की ओर उठा हुआ रहता है। यह इंगित करता है कि माँ सभी को आशीर्वाद देती है। माँ कालरात्रि के निचले दाहिने हाथ की मुद्रा भक्तों के भय को दूर करने वाली होती है, जबकि उनका बाएं हाथ में लोहे से बना एक कांटे जैसा अस्त्र होता है। निचले बाएं हाथ में कटार होती है। तो कालरात्रि सप्तमी का बड़ा ही महत्व होता है। नवरात्रि की सप्तमी को महासप्तमी कहा जाता है। तांत्रिक लोग इस दिन विशेष पूजा पाठ करके माँ की कृपा प्राप्त करते हैं। सप्तमी की पूजा अन्य दिनों की तरह ही होती है, लेकिन रात्रि में पूजा का विशेष विधान होता है। सप्तमी की रात्रि सिद्धियों की रात्रि कही जाती है। दुर्गा पूजा का सातवां दिन तांत्रिक क्रिया की साधना करने वाले लोगों के लिए बेहद खास महत्वपूर्ण माना गया है। देवी की पूजा के बाद शिव और ब्रह्मा जी की पूजा जरूर करना चाहिए। तो देवी कालरात्रि का मंत्र इस प्रकार से है। ओम या देवी सर्वभूतेषु माँ कालरात्रि रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो माता कालरात्रि दुष्टों का विनाश करने वाली देवी है। दानव, दैत्य, राक्षस, भूत, प्रेत आदि इनके स्मरण मात्र से ही भयभीत होकर के भाग जाते हैं। यह ग्रह बाधाओं को दूर करने वाली देवी है। इनके उपासकों को अग्नि भय, जल भय, जंतु भय, शत्रु भय, रात्रि भय आदि कभी नहीं सताते हैं। इनकी कृपा से वह सर्वथा भय मुक्त हो जाता है। तो नवरात्रि के सातवें दिन साधक का मन सहस्त्रसार चक्र तक पहुंच जाता है।
इस तरह के भक्तों के लिए ब्रह्मांड की सभी सिद्धियां को प्राप्त करने के दरवाजे खुल जाते हैं। इस दिन माता कालरात्रि की पूजा से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और रास्ते में आने वाली बाधाएं स्वतः खत्म हो जाती है। तो माता कालरात्रि की पूजा उपासना अवश्य हमको करना चाहिए। तो माता कालरात्रि की उत्पत्ति की पुण्यदायिनी कथा इस प्रकार से है। इस दिन इस कथा को श्रवण करने से देवी कालरात्रि की विशेष कृपा मिलती है। कथा के अनुसार दैत्य शुंभ निशुंभ और रक्तबीज ने तीनों लोकों में हाहाकार मचा रखा था। इससे चिंतित होकर के सभी देवतागण शिवजी के पास गए। शिवजी ने देवी पार्वती से राक्षसों का वध करके अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए कहा था। शिवजी की बात मान करके पार्वती जी ने दुर्गा का रूप धारण किया और शुंभ निशुंभ का वध कर दिया। परंतु जैसे ही दुर्गा जी ने रक्त बीज को मारा, उसके शरीर से निकले रक्त से लाखों रक्त बीज उत्पन्न हो गए थे। इसे देख करके दुर्गा जी ने अपने तेज से कालरात्रि को उत्पन्न किया। इसके बाद जब दुर्गा जी ने रक्त बीज को मारा तो उसके शरीर से निकलने वाले रक्त को कालरात्रि ने अपने मुख में भर लिया था और सबका गला काटते हुए रक्त बीज का वध कर दिया था। तो माँ को गुड़ का भोग अति प्रिय होता है। सप्तमी तिथि के दिन भगवती की पूजा में गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके ब्राह्मण को दान में देना चाहिए। ऐसा करने से पुरुष शोक मुक्त होता है और सभी सिद्धियां प्राप्त कर लेता है, कार्य क्षेत्र में सफलता मिलती है। सरस्वती पूजा का दिन खास माना गया है। सरस्वती आवाहन के नाम से यह दिन माना जाता है, जो कि नवरात्रि के सातवें दिन किया जाता है। तो माँ कालरात्रि के अन्य मंत्र इस प्रकार से उनका ध्यान का मंत्र ओम काल कालरात्रि देवी नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। सातवें दिन का रंग स्काई ब्लू ग्रे कलर होता है। सातवें दिन का प्रसाद होता है उड़द दाल का बना हुआ बड़ा या दही, शहद से बना हुआ मधुपाक आदि इसमें प्रयोग कर सकते हैं। तो माता कालरात्रि की विशेष पूजा आराधना करने से कार्य क्षेत्र में सफलता मिलती है, मनोकामनाएं पूर्ण होती है और कार्य क्षेत्र में आने वाली बाधाएं भी दूर होती है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय जय माता दी मित्रों, फिर मिलेंगे।